नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक बहुत ही खूबसूरत सा फ्लावर प्लांट अलामंडा पर बात करेंगे। अलामंडा फ्लावर प्लांट जो कि पूरे गर्मी बरसात बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है, लेकिन जैसे ही विंटर सीजन आती है तो ये अपनी ग्रोथ रोक देता है और डोरमेंसी में चला जाता है। अलामंडा एक वाइन वाली वैरायटी होती है और अगर हम इसकी prunning वगैरह टाइम टू टाइम करते रहते हैं तो ये गमले में बहुत अच्छी शेप में ग्रोथ करता है, लेकिन प्रून नहीं करने पर इसे सहारे की ज़रूरत पड़ती है, जो कि गमले में लगे पौधे वाइन के रूप में ग्रोथ करते उतने आकर्षक नहीं लगते हैं। इसलिए नॉर्मल प्लांट की ही तरह ग्रो करने के लिए इसकी prunning बहुत ज़रूरी है। और prunning इसलिए भी बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि प्रून करने पर इसमें नीचे नोट पार्ट से, यानी जो इसका गांठ वाला हिस्सा होता है जहाँ से पत्तियाँ निकलती हैं, वहाँ से नए नए सूट्स निकल कर आते हैं। अलामंडा के एक ही नोट पार्ट से आपको चार से छः सूट्स निकलते दिखाई दे सकते हैं, जो कि शायद ऐसा किसी अन्य फ्लावर प्लांट में आपको देखने को ना मिले। इस तरह से यह फ्लावर प्लांट बहुत ही कम समय में काफ़ी घना हो जाता है और फ्लावरिंग भी ज़्यादा करता है। दोस्तों, अलामंडा एक काफ़ी हार्डी वैरायटी का फ्लावर प्लांट होता है। इसकी repoting आप गर्मी के दिनों में भी कर सकते हैं, जब टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस से नीचे हो। ऐसे में ये थोड़ी बहुत स्ट्रेस ज़रूर लेगा, लेकिन मरेगा नहीं। और जहाँ तक बारिश के मौसम की बात है तो अभी के टाइम पर आप इसकी ब्रांच की prunning कर सकते हैं। और अगर आपने इसे लंबे समय से ग्रो कर रखा है और इसकी ग्रोथ सही से नहीं हो पा रही है, तब भी आप इसकी repoting कर सकते हैं। तब की स्थिति में पूरे चांसेस होते हैं कि इसका रूट बाउंड हो गया हो, क्योंकि देखिए अलामंडा की रूट्स की ग्रोथ बहुत ज़्यादा फास्ट रहती है। बहुत कम समय में गमला रूट्स से भर जाता है और एक समय ऐसा आता है जब इसके रूट्स की ग्रोथ के लिए गमले में स्पेस ही नहीं बचता है। ऐसे में आप चाहें कोई भी खाद fertilizer वगैरह डाल लें, उसे पौधा नहीं ले पाएगा। ऐसे में एकमात्र उपाय यही बचता है कि आप इसकी तत्काल repoting करें। इसकी रूट्स की prunning भी आप ज़रूर करें। आपको बिल्कुल भी डरना घबराना नहीं है, यह बहुत कम समय में अपनी रूट्स की ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा कर लेगा। अगर इसकी सही से केयर देखभाल की जाए तो इसकी वर्ष में दो बार तक repoting की ज़रूरत पड़ती है। एक तो आप बारिश के मौसम में जून जुलाई में इसकी repoting कर सकते हैं, फिर इसकी दोबारा से repoting ठंड के मौसम के बाद बसंत ऋतु में फरवरी महीने के आसपास कर सकते हैं। और अगर आपने इसे ग्रो नहीं किया है तो इसे नर्सरी से लाकर ज़रूर लगाइए। इसकी देखभाल कोई बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है। नर्सरी से लाकर स्टार्ट में आप इसे आठ इंच के गमले में ग्रो कीजिए, फिर दस इंच के गमले में, फिर बारह इंच के गमले में। जब भी इसकी ग्रोथ आपको रुकती दिखाई दे, आप दो इंच बड़े पॉट में इसे रिपोर्ट करते जाइए। अगर रिपोर्ट करने लायक मौसम सही है तो आप जड़ों की कटाई छटाई भी कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे ऐसे ही एज it is दो इंच गमले बड़े में शिफ्ट कर दीजिए। और इसकी फाइनल repoting के लिए आप चौदह से सोलह इंच तक का गमला ले सकते हैं।
उसमें आपको सबसे बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों, मैंने पहले इसे 10 इंच के गमले में ग्रो कर रखा था और अब इसे 12 इंच के गमले में रिपोर्ट कर रहा हूँ। और जो मिट्टी मैंने बनाया है इसमें मिट्टी 60 परसेंट और गोबर की खाद 40 परसेंट मैंने इसमें ऐड किया है। देखिए, मेरी मिट्टी पहले से ही भुरभुरी थी तो मैंने इसमें रेत बालू को बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। आपको मिट्टी और बालू दोनों को मिलाकर टोटल, दोनों का टोटल परसेंटेज 60 तक कर लेना है और खाद की मात्रा 40 परसेंट। गोबर की खाद अगर आपके पास नहीं है तो आप पत्तों की सड़ी हुई खाद या वर्मी कंपोस्ट जो भी आपके पास हो उसे आप ले सकते हैं, लेकिन अगर गोबर की खाद आपके पास हो तो उसे ही आप यूज़ करें। यह जो repoting प्रोसेस आप देख रहे हैं ये गर्मी के दिनों का है, इसलिए मैंने इसमें वाटरिंग के लिए पर्याप्त स्पेस छोड़ा हुआ है। अगर आप इसकी repoting अभी यानी बारिश के दिनों में करते हैं तो आप ऊपर तक मिट्टी फिल कर दीजिए, आपको वाटरिंग के लिए बिल्कुल भी स्पेस नहीं देना है। plant repoting के एक महीने तक आपको इसमें कोई भी खाद नहीं डालना है। सिंपली इसे ग्रो कीजिए, बस टाइमली आप मिट्टी की गुड़ाई करते रहिए और मिट्टी में नमी बनाए रखिए। अगर आप इसे ऐसी जगह पर रखकर ग्रो करते हैं जहां पर इसे आप दोपहर की दो से ढाई घंटे की सीधी धूप से बचा कर रख सकते हैं तो यह बहुत ही अच्छी ग्रोथ करेगा। इसमें आपको ज़बरदस्त फोलियस देखने को मिलेगा। रिपोर्ट करने के शुरू के दो दिनों तक आप इसे छायादार जगह पर रखिए, फिर इसे आप खुली जगह पर रख सकते हैं। दोस्तों, ये पहला अपडेट सत्रह दिनों का है। prunning repoting के बाद अब इसमें न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है। जहाँ जहाँ भी इसके नोट पार्ट हैं वहाँ से नए नए सूट्स निकलने स्टार्ट हो चुके हैं। इसके बाद ये दूसरा अपडेट बत्तीस दिनों का है। अब इसमें फोलेज आपको और भी ज़्यादा दिख रही होगी। पहले के कुछ बचे खुचे नोट्स थे जिनमें सूट्स आने स्टार्ट नहीं हुए थे, अब उनमें भी सूट्स निकल रहे हैं। बारिश के दिनों में वीड यानी खरपतवार बहुत तेज़ी से पूरे गमले में भर जाते हैं और मिट्टी में मौजूद पोषक तत्व में बढ़ चढ़कर हिस्सेदारी लेते हैं, इसलिए इसे आप वीकली चेक करके रिमूव कीजिए। अब एक महीने के बाद इसमें आप 300 से 500 ग्राम तक प्लांट की एज के हिसाब से, ग्रोथ के हिसाब से जो भी खाद आपके पास हो उसे आप डालते रहिए। अगर आपका पौधा ग्रोथ करके जल्दी ग्रोथ रोक देता है तो यही खाद आप फिर से ऐड कर दीजिए, क्योंकि देखिए बारिश के मौसम में गमले का काफ़ी पोषक तत्व बहकर बाहर निकल जाता है, इसलिए इस टाइम पर तो आपको किसी भी खाद को तरल रूप में आपको नहीं डालना है। आप खाद को डायरेक्ट ही डाल दीजिए और मिट्टी की गुड़ाई कर दीजिए, इससे वो धीरे-धीरे मिट्टी में रिलीज होकर पौधों को मिलता रहेगा। इसके बाद ये तीसरा अपडेट तिरासी दिनों का है। अब इसमें आप देखेंगे कि नए नए सूट्स जो निकली हैं उनमें अब कलियां भी बनने लगी हैं। दोस्तों, नए सूट्स आने के बाद मैंने उनकी पिंचिंग कर दी थी, जिससे कि यह और भी ज़्यादा घना बन सके।
जहाँ जहाँ से पिंच की गई थी वहाँ से चार चार नए शूट्स निकल कर आई हैं। इस तरह से अलामंडा का पौधा घना और बुशी भी हो जाएगा और फ्लावर भी ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा। और चूँकि यह वाइन वाली वैरायटी होती है, इसलिए इसे नॉर्मल प्लांट के रूप में ग्रो करने के लिए इसकी पिंचिंग, कटाई छटाई वगैरह बहुत ज़रूरी है। इसके बाद ये चौथा और लास्ट अपडेट पंचानवे दिनों का है। अब इसमें आप देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग स्टार्ट हो चुकी है और पौधा भी पहले की तुलना में काफ़ी घना हो गया है। अब इसकी टॉप लेयर थोड़ी कठोर हो गई है, इसलिए अब इसकी फिर से गुड़ाई करेंगे। दोस्तों, मिट्टी की गुड़ाई करते में आप देख सकते हैं जड़ों की ग्रोथ फिर से कितनी ज़्यादा हो गई। तीसरा महीना आते आते गमला फिर से काफ़ी ज़्यादा जड़ों से भर गया है। अभी ये मेरा अलामंडा का प्लांट फ्लावरिंग पर है, इसलिए अभी मैं इसकी repoting नहीं करूँगा। अभी जितनी भी इसमें फ्लावरिंग हो रही है इसे अच्छे से खिलने दूँगा। इसके बाद मैं इसकी फिर से repoting करूँगा। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि repoting प्रोसेस गर्मी के दिनों का है, इसलिए अब यहाँ तक अपडेट आते आते बारिश का सीज़न भी स्टार्ट हो चुका है। इसलिए अब इसमें मिट्टी और खाद का मिक्सचर बनाकर गमले को फिल करेंगे। चूँकि अब इस मौसम में वाटरिंग की कोई आवश्यकता नहीं है, पानी की पूर्ति बारिश से ही हो जाएगी, इसलिए गमले के स्पेस को भरना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बारिश का पानी गमले में रुकने लग जाएगा। दोस्तों, ये सारी प्रोसेस मैंने आपको बताया है, इसे आप ज़रूर कीजिएगा। अगर आपका अलामंडा का पौधा घना नहीं है, ग्रोथ नहीं कर रहा है, फ्लावर भी प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, तब तो ये सारे प्रोसेस आप कर ही डालिए। आपको विंटर से पहले एक फ्लावरिंग अपडेट ज़रूर मिल जाएगा। और अगर आपका अलामंडा अच्छी ग्रोथ कर रहा है, फ्लावरिंग पर है, तो आप बस खाद टाइमली डालते रहिए और मिट्टी की गुड़ाई भी करते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा घना करने के लिए इसकी पिंचिंग, कटाई छटाई ज़रूर कीजिए। यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी ज़रूर से क्लिक कर लें। सब्सक्राइब करने की स्थिति में आप बेल आइकन को ज़रूर ही ऑन कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने की स्थिति में आप बेल आइकन को ऑन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।